वार नसी जहां प्रधान मंठी नरींद्र मोधी संबात कारिकर में हिस्ता ले रहे दर असल वो इस दोरान लोगों से बातशीत कर रहे हैं क्या कुछ कह रहे हैं सनवा देतें आपको दवा चल लाना अभी तो तीन ही महिना हुआ तीन महिना दस रोज हां और आपको विश्वास है कि ठीक हो जाएगा अभी तो मेडिसीन चल ला है ना सर तो डॉक्टर ने जो बताये एक्सरसाइज करने के लिए का अभी एक्सरसाइज के लिए नहीं बोले हैं नहीं बोले हैं कि अभी दो महिने तक दवाई खाओ अभी सर्दी में पेन होगा द सब को बताना चाहिए तो गरीब का परिवार का अगर सो रुप्य की दवा लानी तो असी रुप्या बच जाता है तो यह सब को समझाएए आपके गाउं में आपने और लोगों के आईश्मान कार्ड बनवाए क्या हां सर बनवाए हूं 10-15 लोगों को बनवाए हूं और लो बनवाले ताकि उसका लाब जवर्वत पड़े पर उठा ले और किसी को अभी मदद पहुंची हो ऐसा कोई और साथी जिसको जानते हो आप अभी तो उसका लाब उठाने वाला भी कोई नहीं है तो अभी अभी आईश्मान कार्ड आपने ट्रिक्मेंट करवाया हां सर तो परो का ऐसा तो नहीं था नियुक्त अदमी है चलो जावत जल्दी जल्दी वैसे करके फैक दो अधर तो नहीं किया नहीं नहीं सर उन्होंने मुझे दो सितंबर को एडमिट किया चारतारिक को मेरा अप्रूवल आया फिर उसके बाद रात में चारतारिक को ही कैंसिल हो गय जब तक अप्रूवल आया गा नहीं तब तक मैं हाथ नहीं लगा फिर चारतारिक को अप्रूवल आ तो उन्होंने मेरा आठ तरीक को ओप्रेशन किया आपके परिवार को विश्वास हो गया कि मुफत में होगा लेकिन फिर पी अच्छा होगा तांग काट नहीं लेंगे अ परिश्वास हो गया है तो आपको संतोष है हाँ मुझे संतोष है तब ही इतना दूर चल के आहूं तो आगे क्या करोगे चनुलाल आगे तो अभी ठीक हो जाएंगे अभी तो आट मैने से घर पर यह ना सर अभी तो दवा ही खा रहे हैं जब ठीक होंगे तो फिर सोचेंग अब ठीक हो जाएं अरे चोड तो पैर को आई है दिबाग को थोड़ी आई है अपने घर पर आप जहां पर बैठे हैं उतना दूर भी चल नहीं पाता दिन भर सोया रहता हूं चेयर पर बैठा रहता हूं यह तो आपके सभा में आने का मुझे चांस मिला मौका मिला तब मै इतना कोशिज करके आ सका और मैं अपने घर पर दवा खाते हैं अपरेशन के बाद अभी चल पा रहे हो हां तो अभी इतना भी नहीं चलता है जितना आप ऐसे मेरी दूरी है तब रहेज़ता चलिए च्छनुलाल आपकी तब आपको आईश्मान काड बहुत काम में आया मे और कभी भी परिबार में किसी को भी मुसीबत आ जाएं हम तो कहेंगे कि ना आए लेकिन कभी आ जाएं तो पांच लाख रुपिये तक खर्चा जो है मोदी कर देगा चलिए ठीक तो बताओगे समको हाँ काड़ बनवा दोगे हाँ मैं बोलूंगा सबको कि आप लोग अपना अपना काड़ बनवा लिए अरे मदद भी कीजिए ना मदद भी कर देंगे सब्सक्राइब बहुत बहुत धन्यवाद जैनुलाल जी अब इस कारिक्रम की अंतिमकडी में बारी है समान की मैं हमारे माने निये प्रधान मंत्री जी से सादर अनुरोद करूंगी कि आप मंच पर आएं और लगपती महिला श्रीमती चंदा देवी जी को समानित करें और ये एक सुन्दर अवसर है अर्भुत अवसर है कि आप हमारे बीच सभी को आशिर्वार देने के लिए उपस्थित हुए हैं श्रीमती चंदा देवी जी जोर्दार तालियों से इनका उत्साह वर्धन करें और इसी के साथ मैं बुलाती हूँ लगपती महिला श्रीमती मनिशा देवी जी को ये आज की महिलाएं हैं जो भारत का एक नया नई पहचान नई नया स्वरूब गढ़ रही है जोर्दार तालिया मनिशा देवीजे के लिए और इसके पश्चात निपून दक्षता हासिल करने वाले चात श्री सिद्धार ची को मैं मंच पर आमंतृत करती हूँ सिद्धार ची मंच पर आईए जोर्दार तालिया इन बच्चों के लिए ये छोटे छोटे बच्चे हमारे भारत का भविश्य अपने तालियों से इस बच्चे को आशिरवाद दीजे शिद्धार को आशिरवाद दीजे और इसके बार मैं निपून शात्रा सुश्री आस्था को मंच पर बुलाती हूँ ये शात्रा निपून दक्षता हासिल कर चुकी है तो विक्सित भारत संकल प्यात्रा के तहट यहाँ छात्रों को सम्मानित किया जारा है दरसल पीए मोदी का वार नसी दौरे का दूसरा दिन है आज और इस दौरान वहाँ मौजूद छात्रों को सम्मानित कर रहे हैं और आपको बता दे कि इस दौरान लाभारतियों से भी बात किये तमाम लाभारतियों से बाच्चीत भी की और आयश्मान गार्ट जिन लोगों का नहीं बना है वो बनवाने की अपेल भी पीम मोदी की तरफ से की गई लाभारतियों से बाच्चीत करके सरकारी योजनाओं का क्या कुछ लाभ किस तरीके से उने मिला है और किस तरीके से वो इन योजनाओं का लाभ उठा पा रहे हैं लाभारतियों ये तमाम जानकारे भी पीम ने हासल करने की कोशिश की है और इस दौरान लाभारतियों से य ये अपील करें कि आयश्मान कार्ड यूजना के तहट अपने अपने कार्ड बनवाएं इस यूजना का लाब जादा से जादा उठाएं और अब पिये मोदी यहां मवजूद शात्रों को समानित करते हुए भी नज़र आ रहे हैं ये तस्फीर है आपकी टीवी स्क्रीन पर सिधे वार नसी से बता दें कि पिये मोदी वार नसी के दो दिवस्य दोरे पर हैं और इस दोरान उन्होंने कई करूड की परियूजनाओं की सौगात जनता को सौपी है साथ ही स्वरवेद महामंदिर का उदखाटन भी पिये मोदी की तरफ सी किया गया दरसल दो दिवस्य में चार कारिकरम प्रस्तावे थे प्रधान मंतुरी नरेंद्र मोदी के कल दो कारिकरमों में उन्होंने हिस्सा लिया वहीं आज भी उनके कारिकरमों की कतार लगी हुई सुबह में एक तरफ जहां प्रधानवंत्री नरींद्र मोदी ने स्वरवेद महामंदिर का उद्खाटन किया वहीं अब विक्सित भारत संकल प्यात्रा के तहत लाभारतियों से बाचीद पी की यह तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर जहां पिये मोदी खुद जनता के ब तमाम यूजनाओं का लाभ किस तरह से जनता ले पा रही है मोदी की गैरेंटी वाली गाड़ी घर घर तक पहुँच रही है या नहीं या इस गाड़ी से जनता को क्या कुछ लाभ हो रहा है किस तरह से कितनी आसानी से सरकारी यूजनाओं का लाभ जनता उठा सकती है ये तमाम जानकारी तमाम चर्चा करते हुए भी प्रधान मंत्वी नरींद्र मोधी नजर आ रहे हैं ये देखिए आपकी तस्वीरे आपकी टीवी स्क्रीन पर किस तरह से वहां मौजूद महिलाओं से बाच्च्वीत कर रहे हैं और उनको यूजनाओ का लाब वो कैसे ले सकती ह इसकी जानकारी देते हुए भी नजर आ रहे हैं साथ ही क्या कुछ सरकारी लाब उने मिल रहे हैं वो भी जानकारी हासल करते हुए वो नजर आ रहे हैं